आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
Hello students, let's start the question. Question here is which of the following is not true for interferons? तो यहाँ पे हमें बताना है कि गिवन ऑप्शन में से कौन सा स्टेटमेंट जो है वो सही नहीं दिया गया है इंटरफेरॉन्स के regarding. Right, not true, confuse नहीं होना है, यहाँ पे जो है हमें फॉल्स स्टेटमेंट बताना है। ओके, तो सबसे पहले जो है हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे इंटरफेरॉन्स के रिगार्डिंग। इंटरफेरॉन्स जो हैं ये हमारे प्रोटीन्स होते हैं जो जो कि प्रोड्यूस होते हैं बॉडी के सेल से as the defensive response to viruses. Virus के लिए जो है ये डिफेंसिव रिस्पॉन्स देते हैं। ओके, तो देखेंगे यहाँ पे ऑप्शन फर्स्ट से जो दिया गया है these act outside the cell, तो बोला जा रहा है कि ये जो है सेल के बाहर एक्ट करते हैं, बिल्कुल सही है, बट हमें जो है यहाँ पे फॉल्स स्टेटमेंट बताना है, इस बेसिस पे ये ऑप्शन हम यहाँ पे गलत करेंगे। ओके, आप देख सकते हैं यहाँ पे जो है मैंने डायग्राम लिया है जिसमें हम इंटरफेरॉन्स की वर्किंग के कंसर्न में डिस्कस करेंगे। These are here the interferons. आप देख सकते हैं ये जो है हमारे प्रोटीन्स हैं यहाँ पे, और क्या हो रहा है कि जैसे ही कोई वायरस जो है हमारे सेल में एंटर करता है और यहाँ पे रेप्लिकेट करता है with the DNA in the cell, तो अल्टीमेटली इस रिस्पॉन्स में जो है यहाँ पे इंटरफेरॉन्स जो है ये प्रोड्यूस होते हैं। अब ये जो इंटरफेरॉन्स हैं ये सिग्नल देते हैं नेबरिंग अनअफेक्टेड सेल को कि वो जो है अपने आरएनए को डिस्ट्रॉय करें, और अल्टीमेटली यहाँ पे जो प्रोटीन की सिंथेसिस है वो रिड्यूस होती है। आरएनए को डिस्ट्रॉय करने के लिए इसलिए कहा जा रहा है because as we discuss कि ये जो है रेप्लिकेशन में सेल की जो रेप्लिकेशन है उसमें जाके इंटरफेयर करता है और अपने नंबर को बढ़ाता है। अब जहाँ पे वायरस की रेप्लिकेशन ही नहीं होगी, अल्टीमेटली उस सेल में जो वायरस है वो जिंदा ही नहीं रह पाएगा या उसकी पॉपुलेशन जो है वो इंक्रीज नहीं करेगी। सेकेंडली, नेबरिंग इन्फेक्टेड सेल को जो है ये सिग्नल देता है कि वो जो है प्रोग्राम सेल डेथ को जो है प्रोसीड कर लें, एपोप्टोसिस को जो है वो कर लें, ताकि जो हमारे रिमेनिंग सेल्स हैं उन्हें कोई अफेक्ट ना हो। ओके, आफ्टर that third जो है ये एक्टिवेट करता है इम्यून सिस्टम को।
इस तरह से जो हमारा interferon है ये वर्क करता है, जो कि हम डिस्कस कर चुके हैं। सेकंड दिया गया है दे वर क्विक एक्टिंग, बिल्कुल सही है, जैसे ही यहाँ पे रेप्लिकेशन में इंटरफेयर करेगा वायरस वैसे ही ये जो है फॉर्म होके क्विक एक्शन लेंगे। इस बेसिस पे ये ऑप्शन भी हमारा यहाँ पे गलत होता है। थर्ड दिया गया है their action is long lasting, तो ये जो हमारा स्टेटमेंट है ये फॉल्स है अगेंस्ट द interferons, because इनका जो एक्शन है वो बहुत ही क्विक एक्शन होता है, ये जो है बहुत ही जल्दी रिस्पॉन्ड देते हैं। लास्ट दिया गया है दीज एक्ट अगेंस्ट वायरसेस, बिल्कुल सही है। यहाँ पे हमने डिस्कस किया है कि जब वायरस जो है वो इंटरफेयर करेगा in the replication of the cell, ultimately उस टाइम पे interferons जो हैं वो प्रोड्यूस होंगे। तो यहाँ पे ये जो है ये एक्ट करते हैं अगेंस्ट द वायरसेस, राइट।
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।